हाय एवरीवन, welcome और welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे एंड अच्छे से होंगे अपने अपने घर में। तो जैसा कि आप सबको पता है फेस्टिव सीजन स्टार्ट हो चुका है, तो मैं छोटा सा glow up routine आपके साथ शेयर कर रही हूँ एंड लास्ट मोमेंट में ना जल्दी से शूट कर रही हूँ, इसलिए ऐसे मैंने स्टार्ट किया है। सो सॉरी फॉर this. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वैक्सिंग से। वैसे तो घर पर मैं खुद ही कर लेती हूँ, लाइक मुझे घर पर करना खुद ही पसंद है, लेकिन इस बार ना मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो मैंने सोचा क्यों ना पार्लर वाली दीदी को घर पर बुलाया जाए जिनसे मैं डेली करवाती हूँ और उनसे करवाई जाए। तो यहाँ पर ना पहले मैंने वैक्सिंग से स्टार्ट किया, तो उन्होंने ना पहले पाउडर लगाया, then wax apply की। और वैक्स सिंपल मैं एलोवेरा कभी यूज़ करती हूँ या तो कभी यूज़ करती हूँ चॉकलेट वैक्स, जिससे डेड स्किन भी निकल जाती है एंड टैन भी रिमूव हो जाता है। वैसे मैं सच बताऊँ ना तो मुझे पर्सनली वैक्सिंग पसंद है, ना कि शेविंग। हाँ, शेविंग कभी कभी मैं अपने हैंड्स में एंड अंडर आर्म्स में यूज़ कर लेती हूँ, बट मैं लेग्स में प्रेफर करती हूँ कि मैं वैक्स ही यूज़ करूँ। यही सेम प्रोसेस मैं अपने हैंड में भी अप्लाई करूँगी एंड टोटल थर्टी मिनट लगे मुझे ये पूरा प्रोसेस करने में। लेकिन सारा जो प्रोडक्ट्स थे ना वो मेरे पास घर पे अवेलेबल थे, सिर्फ दीदी आई और उन्होंने अपना वैक्स किया और उन्होंने अपना चार्जेस लिया, लाइक अराउंड टू हंड्रेड और टू फिफ्टी था, इतना सस्ता था। लाइक पूरी बॉडी हो गई मेरी इसमें, hands, under arms and legs. And then इसके बाद ना मैंने अपने legs and hand under, under arms में मैंने मसाज क्रीम से मसाज करवाई। लाइक मसाजिंग के बाद ना मुझे काफ़ी आराम मिलता है, बिना मसाज के ना लाइक बारह घंटे तक मुझे पेन रहता है, लेकिन मसाज से ना टोटल एक दो घंटे में वो पेन चला जाता है, पता भी नहीं करता चलता कि मैंने वैक्सिंग कराई है। Then उसके बाद ना मैंने थ्रेडिंग स्टार्ट करवाई दीदी से। लाइक थ्रेड मेरे पास नहीं रहता है तो वो दीदी अपना लाती हैं एंड थ्रेडिंग करने में भी कुछ दस मिनट लगे। एंड ये दीदी ना काफ़ी अच्छा थ्रेड बनाती हैं, लाइक मुझे इनके ही हाथों से थ्रेडिंग बनवाना बहुत पसंद है। लाइक मैं कहीं और प्रेफर नहीं करती, मुझे भरोसा ही नहीं होता थ्रेडिंग के मामले में।
वैसे कभी कभी मैं रेज़र का भी यूज़ कर लेती हूँ, but most of the time मैं थ्रेडिंग ही प्रेफर करती हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे करवा रही हूँ अपर लिप्स, और अपर लिप्स में मुझे सबसे ज़्यादा दर्द होता है, जितनी बार भी करवाऊँ उतनी बार मुझे दर्द होता है, लेकिन ये दर्द टेम्प्रेरी है तो मैं झेल लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं फेशियल करवाने वाली हूँ और ये फेशियल किट है ओ थ्री प्लस का एंड ये गोल्ड इन्फ्यूज़ किट है जो मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। एंड ये रागा का भी फेशियल किट रखा हुआ था जिसे आधा मैंने एक बार यूज़ किया था, थोड़े बहुत ही बाकी था प्रोडक्ट इसमें, तो आज मैं इसे भी यूज़ करूँगी। उसके बाद ना अच्छे से मैंने लेट ली थी, पोजीशन ले ली थी एंड हेयर बैंड लगा लिया था। एंड दी स्टार्ट करी है फर्स्ट क्लेंजर से। एंड सच बता रही हूँ इनके हाथों से मसाज करने में जो आराम मिलता है ना, लाइक मज़ा आ जाता है। मैं बिल्कुल सो जाती हूँ, मेरा फेशियल कब होता है मुझे पता भी नहीं होता, इतना रिलैक्स फील होता है ना। ये दी बहुत अच्छे से मसाज करती है। एंड मैंने अपने घर का इनर वगैरह भी पहन लिया है, काफ़ी कंफर्टेबल मैं आ गई हूँ। एंड उन्होंने टोटल दस मिनट तक मेरे फेस में मसाज की। Then उसके बाद ये स्क्रबर यूज़ कर रही हैं, स्क्रबर भी ये उसी किट का यूज़ कर रही है, ओ थ्री का स्क्रबर यूज़ कर रही है। एंड ये भी प्रोसेस पूरा हो गया। यहाँ पे ना मैं थोड़ी जल्दी जल्दी वीडियो फॉरवर्ड कर रही हूँ ताकि ज़्यादा आप बोर भी ना हो।
एंड ये जो एक black head white head remove करने के लिए प्लकर होता है, यहाँ से ये रिमूव कर रही है। ये रिमूव करने में ना मुझे बहुत पेन होता है, लाइक आंखों से आंसू आते हैं, लेकिन मैंने इनसे बोला आप ज़ोर से करो, लाइक मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अच्छे से क्लीन करो।
इसके बाद दी ने मुझे ये रागा का हाइड्रेटिंग जेल अप्लाई किया था एंड इसको ना स्किन में दो मिनट तक ऑब्जर्व होने दिया। देन डायरेक्ट ना मसाज क्रीम से मसाज की जो ओ थ्री प्लस का था एंड दस से पंद्रह मिनट तक अच्छे से मसाज की। लाइक मैं तो लिटरली सो गई थी, मुझे इतना मज़ा आ रहा था, इतना रिलैक्स फील हो रहा था around my mouth, nose, forehead. अच्छे से इन्होंने पूरा नेक भी कवर किया। देन इसको ना वाइप ऑफ कर लिया। देन उसके बाद डी टेन पैक अप्लाई किया, अच्छे से पूरी एक थिक लेयर लगाई एंड दस मिनट तक इसको भी रखा, देन क्लीन कर लिया। देन उसके बाद लास्ट स्टेप था मास्क पावर पैक एंड ये ना मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही थी एंड इसको लगाने के बाद जो मुझे आराम, सूदिंग एंड कामनेस फील हुआ, लाइक मैं बता नहीं सकती। ये किट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई, सिर्फ इस मास्क की वजह से ना मैं ये किट दोबारा ट्राई करूँगी। लिटरली मुझे बहुत पसंद आया। इसने काफ़ी हद तक मेरे फेस के टैन को रिमूव किया एंड एक फेस में ग्लो भी लाया। तो ये एक पाउडर टाइप का होता है, इसमें ना पानी मिक्स करना होता है। दी से थोड़ी थिन लेयर बन गई थी, आप थिक लेयर भी अप्लाई कर सकते हो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, थोड़ी सी ज़्यादा मतलब थिक लेयर इतनी बाकी सही है। देन उसके बाद इसको मेरे आईज़ अराउंड द माउथ पूरा फेस कवर कर दिया। देन इसको मैंने पंद्रह से बीस मिनट तक अपने फेस पे रखा था, लाइक मुझे निकालने का मन ही नहीं कर रहा था। ये इतना सूदिंग एंड कामिंग था, ठंडा ठंडा मेरे फेस को एकदम फील हो रहा था। बट दी ने बोला बीस मिनट हो गए, अब इसे निकाल लेते हैं। तो इन्होंने नॉर्मल पील ऑफ कर दिया और ज़्यादा इसको कुछ नहीं करना होता। देन मैंने नॉर्मल वाटर से फेस वॉश कर लिया। नेक्स्ट मैंने करवाया था हेयर स्पा और ये एक दिन पहले ही मैं गई थी, दीदी से ही मैंने बात कर ली थी। तो दी ने बोला कि मैंने अपना नया सैलून ओपन किया, लाइक छोटा सा सेटअप वगैरह भी ज़्यादा भी कुछ नहीं है, लेकिन आप आ जाओ, मैं वहाँ पे आपका अच्छे से स्पा वगैरह कर लूँगी एंड हेयर वॉश भी कर लूँगी। तो मैंने तो एक दिन पहले ही हेयर वॉश किया था, लेकिन फिर भी मैंने बोला नहीं आज हेयर वॉश भी करो, मुझे लाइक पार्लर जैसी फील चाहिए पूरा। एंड मैं यूट्यूब वीडियो भी शूट कर रही थी, इसलिए मैंने कहा आज वॉश भी कर लो हेयर। तो उन्होंने नॉर्मल पैंटीन से मेरा हेयर वॉश किया, पैंटीन शैम्पू से। एंड ये काजल है मेरी बहन जो मुझे परेशान कर रही थी, ये भी हेयर स्पा करवाने आई थी। लाइक वैसे स्पा का जो होता है फाइव हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड समथिंग कुछ होता है, बट दी ने हमसे थ्री हंड्रेड ही लिया। लाइक उसमें क्रीम हमारी खुद की थी, तो मैंने यही बोला था कि क्रीम मेरी खुद की है तो आप सिर्फ स्पा थोड़ा कर देना अपने हाथों से मसाज वगैरह। तो उन्होंने बोला ठीक है। तो ये मसाजिंग मेरी स्पा क्रीम है और दी यहाँ पे मिक्स कर रही है नॉर्मल। एंड इन्होंने मेरे बालों को अच्छे से वॉश कर लिया। देन उसके बाद ना थ्री सेक्शन में इन्होंने डिवाइड कर दिया and slowly slowly spa cream apply करना स्टार्ट किया। एंड ये अच्छे से अप्लाई कर रही थी, लाइक हर एक सेक्शन में मैंने इनसे पहले भी करवाया तो मुझे पता था कि ये एकदम अच्छे से ही करेंगी। एंड एकदम अच्छे से इन्होंने मेरे बाल को पूरा अच्छे से पैम्पर किया। सेम प्रोसेस इन्होंने आगे भी यही अप्लाई की।
तो यहाँ पे इन्होंने अच्छे से स्पा क्रीम अप्लाई कर दी। उसके बाद 10 से 15 मिनट तक मैंने इसे रखा था। देन अब बारी थी स्टीमिंग की। तो अब स्टीमिंग जब करने वाले थे ना तब लाइट गोल हो गई थी। एंड देन ये छोटा सा स्टीमर उनके पास था जिनका इन्वर्टर स्विच छोटा ही था, तो उन्होंने बोला इससे स्टीम कर लेती हूँ। एंड इसने भी काफ़ी अच्छे से मेरे बालों को स्टीम किया एंड उसे भी मैंने 10 से 15 मिनट तक स्टीम किया। थोड़ी दिक्कत आई बट होपफुली अच्छे से स्टीम हो गया। देन उसके बाद 10-15 मिनट तक मैंने इसे बालों में रखा भी था। देन उसके बाद ना दी ने वाटर स्प्रे अप्लाई किया एंड मसाज करना चालू किया। हल्के हल्के हाथों से वो मसाज कर रही थी, लाइक मेन मेन पॉइंट्स को वो प्रेशर कर रही थी एंड उन्हें अच्छे से प्रेस कर रही थी। लाइक ये सब करते करते मुझे इतनी नींद आ गई थी, इतना रिलैक्स फील हो रहा था, मैं आपको क्या बताऊँ। उन्होंने पूरा 20 से 25 मिनट तक अच्छे से मसाज की एंड उसके बाद उन्होंने मेरे हेयर वॉश किए। तो यहाँ पे दी ने मेरे हेयर वॉश कर लिए थे। देन इन्होंने इनके बाद ड्रायर यूज़ किया और मैंने इनको बोला था कूल ड्रायर ही यूज़ करना, लाइक हॉट एयर नहीं चाहिए मुझे, कूल एयर ही चाहिए, उसी पे करना क्योंकि और मुझे बाल डैमेज नहीं करते करने। उन्होंने तो बोला था मैं कर्ल्स कर लेती हूँ अच्छे से, तो मैंने बोला नहीं मुझे ये सब नहीं चाहिए, आप नॉर्मली कूल ड्रायर थोड़ा हल्का फुल्का कर लो। देन उनके बाद उन्होंने लिवॉन की सीरम लगाई ताकि मेरे बाल थोड़े हल्के से शाइनी एंड ग्लॉसी लगे एंड सिल्की सिल्की स्मूथ भी। एंड दैट्स इट, यही था मेरा आज का festive glow routine. I hope आपको अच्छा लगा हो, आपको पसंद आया हो, कुछ भी यूज़फुल आपके लिए टिप्स रही हो। एंड ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। बाय।